Hello students, welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. Student, आज हम करेंगे chapter 1 जो कि बुक Hornbill का है, क्लास 11th का, the portrait of a lady, जिसके जो राइटर है khushwant singh जी हैं। तो स्टूडेंट, इस चैप्टर में khushwant singh जी ने बेसिकली अपनी grandmother के बारे में हमें बहुत कुछ बताया है कि उनकी grandmother एक कैसी लेडी थी। तो चलिए स्टूडेंट, शुरू करते हैं हम इसकी एक्सप्लेनेशन को। My grandmother, like everybody's grandmother, was an old woman. अब khushwant singh जी कहते हैं कि जो मेरी grandmother है वो सभी लोगों की grandmother की तरह थी, बिल्कुल एक old woman. She had been old and wrinkled for the 20 years that I had known her. अब वो ये कहते हैं कि वो जब से मैं उन्हें जानता था, लगभग पिछले 20 साल से वो बिल्कुल ऐसी ही थी, बिल्कुल बूढ़ी। और रिंकल्ड का मतलब होता है कि फेस पर झुर्रियाँ पड़ी होनी। तो इसका मतलब क्या हुआ स्टूडेंट्स के इस वक्त जो राइटर हैं वो 20 साल के हैं और 20 साल पहले से वो अपनी grandmother को किस तरीके से देख रहे हैं, एक बहुत ही बूढ़ी लेडी के रूप में देख रहे हैं, जिनके फेस पर, जिनके शरीर पर झुर्रियाँ पड़ी हुई हैं। People said that she had once been young and pretty and had even had a husband, but that was hard to believe. अब लोग उन्हें कहते हैं कि कभी उनकी जो grandmother थी बहुत ही ज़्यादा यंग थी, जवान थी और उसके साथ साथ बहुत ज़्यादा सुंदर भी थी और उनके एक हस्बैंड भी थे, यानी कि उनके ग्रैंडफादर। अब khushwant singh के लिए ये विश्वास करना क्यों मुश्किल है कि उनकी जो grandmother है कभी बहुत ज़्यादा जवान थी और सुंदर भी थी? तो वो इसलिए क्योंकि वो जब से पैदा हुए हैं, जब से छोटे से हैं, उन्होंने अपनी grandmother को बिल्कुल बूढ़े रूप में देखा है और इसी वजह से उनके आसपास ये कल्पना बन गई है कि उनकी grandmother तो हमेशा से ऐसी ही थी जैसा कि उन्होंने उसे देखा है। My grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. अब जो उनके ग्रैंडफादर्स हैं उनका पोर्ट्रेट, पोर्ट्रेट का मतलब होता है स्टूडेंट एक फ़ोटो, एक पिक्चर, एक चित्र जो कि दीवार पर टंगा हुआ है एक मेंटल पीस के ऊपर ड्राइंग रूम में। अब मेंटल पीस क्या होते हैं? मेंटल पीस एक तरीके की अंगीठी होती है, जैसे कि जो दीवार में ही बना दी जाती है, ऊपर चिमनी होती है और वहाँ हमेशा लकड़ियाँ जलाकर रखते हैं ताकि कमरा गर्म रहे। तो मेंटल पीस के ऊपर ड्राइंग रूम में उनके ग्रैंडफादर का पोर्ट्रेट टंगा हुआ है। He wore a big turban, उन्होंने एक बहुत बड़ी पगड़ी डाली हुई है। टर्बन का मतलब होता है पगड़ी। एंड लूज फिटिंग क्लोथ्स, और इसके साथ साथ उन्होंने बहुत ही ढीले ढाले कपड़े डाले हुए हैं। His long white beard covered the best part of his chest. अब उनकी एक बहुत ही लंबी जो सफ़ेद बियर्ड है यानी कि दाढ़ी है उन्होंने उनकी छाती के जो बेस्ट पार्ट है, यानी कि बिल्कुल छाती के बीचों बीच तक का एरिया जो है कवर कर रखा है उनकी लंबी सफ़ेद दाढ़ी ने। And he looked at least a hundred years old. तो फोटो में वो कैसे लगते हैं? वो ऐसे लगते हैं कि कम से कम वो सौ साल के होंगे। He did not look the sort of person who would have a wife or children. अब उनको देखकर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता है कि उनकी कोई वाइफ या कोई बच्चे होंगे। He looked as if he could only have lots and lots of grandchildren. और उनको देखकर सिर्फ और सिर्फ ऐसा ही लगता है कि उनके तो सिर्फ और सिर्फ बहुत सारे ग्रैंड चिल्ड्रन होने चाहिए, यानी कि वो इतने ज़्यादा एजिड लग रहे हैं। As for my grandfather being young and pretty, बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके की मेरी grandmother के बारे में यह सोचना भी मुश्किल है कि वो कभी यंग और प्रिटी रही होंगी। The thought was almost revolting. The thought was almost revolting का मतलब कि ये बहुत ही मुश्किल है बिलीव करना ऑथर के लिए कि उनके grandmother और उनके जो ग्रैंडफादर हैं कभी यंग रहे होंगे, प्रिटी रहे होंगे और इवन कि उनके कोई बच्चे भी रहे होंगे। She often told us the games she used to play as a child. अब वो ऑफन का मतलब होता है अक्सर, वो अक्सर उन्हें उन गेम्स के बारे में बताया करती थी जिनको कि वो खेला करती थी जब वो छोटी सी बच्ची थी। That seemed quite absurd and undignified on her part and we treated it like the fables of the prophets she used to tell us. अब वो इस तरीके से सोचते थे कि ये उनकी लाइफ का एक बहुत ही ज़्यादा बेतुका सा, एब्सर्ड का मतलब होता है स्टूडेंट्स कि जिसका कि कोई लॉजिक ना हो, विदाउट लॉजिकल, और अनडिग्निफाइड का मतलब होता है कि जिसको सोसाइटी में कोई रिस्पेक्ट ना मिली हुई हो। तो जब वो अपने बचपन के इन गेम्स के बारे में khushwant singh जी को बताया करती थी तो ऐसा लगता था कि जैसे वो अपने बचपन के इस पार्ट के बारे में क्या सोचती हैं कि ये बड़ा ही लॉजिकल वाला पार्ट नहीं था और उसके साथ-साथ इसमें कोई रिस्पेक्ट नहीं थी। और उसके साथ-साथ हम उनकी इस स्टोरी को किस तरीके से लिया करते थे, इस तरीके से लेते थे जैसे बचपन में कोई काल्पनिक कहानियाँ होती हैं। फेबल्स का मतलब होता है काल्पनिक कहानियाँ। तो जब ऑथर जो थे वो बचपन में उनके इस गेम्स के बारे में सुना करते थे तो उन्हें ऐसे ही लगता था कि जैसे वो उन्हें कोई काल्पनिक कहानियाँ सुना रही हैं। तो उनके जो बचपन में खेले जाने वाले गेम्स होते थे वो बड़े ही बेतुके से होते थे, जिनके बारे में वो राइटर को अक्सर ही बताया करती थी। She had always been short and fat and slightly bent. अब वो क्या थी, थोड़ी सी छोटी थी और थोड़ी सी मोटी थी और उसके साथ साथ हल्की सी झुकी हुई थी। स्लाइटली बेंट का मतलब होता है हल्का सा झुक कर चलना। Her face was a criss cross of wrinkles running from everywhere to everywhere. और उनके फेस पे जो थी क्रिस क्रॉस यानी कि मतलब होता है आड़ी तिरछी रेखाएँ, तो उनके फेस पे जो आड़ी तिरछी रिंकल्स थी, झुर्रियाँ थी, वो इधर से उधर ऐसे लगता था जैसे भाग रही हैं।
No we were certain she had always been as we had known her. और वो हमेशा से ही ऐसी थी जब से मैंने उन्हें जाना था, जब से मैंने उन्हें देखा था। यानी कि ऑथर जो हैं बचपन से ही अपने grandmother को जब से देख रहे हैं वो ऐसे ही देख रहे हैं, बिल्कुल बूढ़ा रिंकल्ड फेस वाला। Old, so terribly old that she could not have grown older and had stayed at the same age for 20 years. यानी कि बूढ़ी, बहुत ही ज़्यादा बूढ़ी कि उनको देखकर ऐसा लगता था कि शायद ये बुढ़ापे की एक अंतिम सीमा है, इससे ज़्यादा तो जैसे कोई बूढ़ा और हो ही नहीं सकता, और ये उनके बुढ़ापे की बिल्कुल लास्ट एज है। और वो बिल्कुल इसी तरीके से थी लास्ट 20 ईयर्स से, यानी कि जब से ऑथर ने उनको देख रहे थे वो अपने बचपने से, तो वो बिल्कुल ऐसी ही थी, बिल्कुल बूढ़ी, और उनकी एज जैसे उसी स्टेज पर आकर रुक गई थी। She could never have been pretty but she was always beautiful. अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स कि एक तरफ तो ऑथर कहते हैं कि वो बहुत ज़्यादा सुंदर नहीं थी और दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि वो हमेशा से ही बहुत ही खूबसूरत थी। तो यहाँ पर प्रिटी का जो मतलब है वो है बाहरी सुंदरता और ब्यूटीफुल का जो मतलब है वो है इनर ब्यूटी। यानी कि जो उनकी grandmother थी वो देखने में तो बेशक इतनी सुंदर नहीं थी, लेकिन अपने नेचर से, अपने बिहेव से वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी। She hobbled about the house in spotless white with one hand resting on her waist to balance her stoop. अब वो अपने जो घर में चलती थी किस तरीके से चलती थी, होबल्ट का मतलब होता है थोड़ा थोड़ा लड़खड़ा कर चलना, थोड़ा लंगड़ाते हुए चलना। तो वो अपने घर में थोड़ा सा लंगड़ाते हुए चलती थी और उसके साथ साथ वो बहुत ही स्पॉटलेस यानी कि वाइट रंग की साड़ी वो डालती थी जो कि स्पॉटलेस होती थी, जिसमें कोई दाग धब्बे नहीं होते थे। और उनका जो एक हाथ है वो रेस्टिंग होता था उनकी कमर पर, यानी कि एक हाथ उनकी कमर के ऊपर होता था, शायद वो अपनी बॉडी को उससे सहारा दिया करती थी। टू बैलेंस हर स्टूप, कि अपने स्टूप को बैलेंस करने के लिए, यानी कि उनकी कमर का जो झुकाव था जिसकी वजह से वो थोड़ा झुक कर चलती थी, तो उस झुकाव को वो सहारा देने के लिए एक हाथ हमेशा अपनी कमर पर रखा करती थी। And the other telling the beads of her rosary, और जो उनका दूसरा हाथ था उस हाथ में हमेशा क्या होता था, रोजरी होती थी। अब ये रोजरी क्या होती है स्टूडेंट्स, रोजरी होती है जाप माला। तो दूसरे हाथ से वो हमेशा क्या करती थी, जाप माला के जो मनके होते हैं उन पर हमेशा मंत्र जाप करती रहती थी। यानी कि एक हाथ तो उनका जो था क्या था, उनकी कमर पर रहता था और दूसरे हाथ से वो हमेशा ही जाप माला को घुमाती रहती थी। उनके मनकों पर वो हमेशा ही कोई मंत्र जाप, कोई प्रेयर वो करती रहती थी।
Her silver locks were scattered untidily over her pale puckered face. अब यहाँ पर सिल्वर लॉक्स का क्या मतलब है स्टूडेंट्स? सिल्वर लॉक्स का मतलब है यहाँ पर उनके वाइट सफ़ेद बाल। सिल्वर लॉक्स का मतलब यहाँ पर चांदी का ताला नहीं है, उनके सफ़ेद बालों को यहाँ पर सिल्वर लॉक्स से कंपैरिजन किया गया है। और वो क्या थे? स्कैटर्ड होते थे। अनटाइडली का मतलब कि उनके फेस पर बिखरे हुए होते थे और उनके जो पीला पड़ा हुआ पकड़ फेस था, पकड़ का मतलब है उनका झुर्रियों वाला जो फेस था जिस पे पीलापन छाया रहता था, तो उनके पीले पड़े हुए फेस पर उनके जो वाइट हेयर थे वो बिखरे रहते थे। And her lips constantly moved in inaudible prayer, और जो उनके लिप्स थे वो हमेशा हिलते रहते थे। किस लिए हिलते रहते थे? कि वो एक प्रेयर हमेशा रिसाइट किया करती थी और वो इनऑडिबल होती थी, यानी कि उनकी उस प्रेयर को कोई सुन तो नहीं सकता था, लेकिन वो उनके सिर्फ होठ हिलते हुए लोगों को नज़र आते थे और वो क्या प्रेयर कर रही हैं ये किसी को सुनाई नहीं देता था। यस she was beautiful, हाँ वो वाकई ही बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। अब जो उनकी grandmother हैं वो क्या है, बहुत ही बूढ़ी लेडी हैं, बिल्कुल वाइट कलर के क्लोथ्स वो डालती हैं, थोड़ा सा लंगड़ा कर चलती हैं, एक हाथ उनकी कमर पे रहता है, दूसरा हाथ उनका रोजरी पे बीड्स को टेलिंग करता रहता है और उसके साथ साथ उनके फेस पर उनके जो वाइट हेयर हैं वो बिखरे रहते हैं और उसके साथ साथ वो एक इनऑडिबल प्रेयर को गुनगुनाती रहती हैं। तो उनका जो पूरा का पूरा जो एक बॉडी का स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल एक ऐसी कल्पना जो ऑथर ने खींच दी है कि हम ना चाहते हुए भी उनको अपनी आंखों के सामने एज इट इज़ देख सकते हैं कि वो कैसी दिखती होंगी। She was like the winter landscape in the mountains or expanse of pure white serenity breathing peace and contentment. Serenity का मतलब होता है कि बहुत ही पीसफुल और बहुत ही शांत होना, शांत स्वभाव का होना। तो उनका जो करेक्टर है grandmother का वो कैसे है कि वो बिल्कुल विंटर लैंडस्केप की तरह थी कि जैसे पहाड़ों में जब बर्फ़ पड़ जाती है तो वहाँ का जो लैंडस्केप है वो क्या है, बहुत ही खूबसूरत हो जाता है। चारों तरफ बिल्कुल वाइट एक प्योरिटी नज़र आती है, एक शुद्धता नज़र आती है। तो इसी तरीके से जो एक प्योर वाइट जो शांत शांति वाला जो एक खूबसूरती थी वो इन grandmother के करेक्टर में नज़र आया करती थी। तो जो grandmother थी वो बहुत ही शांत थी, काम थी और बहुत ही ज़्यादा पीसफुल थी। और उनको मतलब ब्रीथिंग पीस का मतलब यहाँ पर है कि वो बहुत ही ज़्यादा चैन की सांस लिया करते थे, यानी कि उनको किसी भी तरीके का कोई दुख उनके फेस पर नज़र नहीं आता था या उनके फेस को देखकर, उनके नेचर को देखकर ऐसा कभी नहीं लगता था कि शायद किसी वजह से वो बहुत ज़्यादा गुस्से में है या किसी चीज़ के ऊपर मन ही मन वो क्या कर रही हैं कि क्रोधित हो रही हैं।
My grandmother and I were good friends, कि मैं और मेरी grandmother जो हैं वो बहुत अच्छे दोस्त थे। मैं कौन है यहाँ पर? मैं है khushwant singh ji. My parents left me with her when they went to live in the city and we were constantly together. अब जो मेरे माँ बाप हैं वो हमें छोड़कर कहाँ गए? सिटी में गए थे सेटल होने के लिए। कोई बिजनेस था शायद या कोई जॉब थी जिसकी वजह से उनके पेरेंट्स जो थे वो सिटी में चले गए थे। और तब से जो ऑथर हैं वो अपनी grandmother के साथ कॉन्स्टेंटली रहते थे। कहाँ पर रहते थे? विलेज में रहते थे, गांव में रहते थे। She used to wake up in the morning and get me ready for school. अब वो हमेशा उन्हें सुबह जल्दी उठाया करती थी और उन्हें स्कूल जाने के लिए तैयार किया करती थी। She said her morning prayer in a monotonous sing-song while she bathed and dressed me in the hope that I would listen and get to know it by heart. अब वो जब मुझे सुबह तैयार किया करती थी, नहलाया करती थी और स्कूल के लिए ड्रेसअप किया करती थी, तब वो हमेशा एक बड़े ही मोनोटोनस प्रेयर गाया करती थी। मोनोटोनस का मतलब होता है कि बहुत ही ज़्यादा डल, बोरिंग। उनकी शायद आवाज़ इतनी सुंदर नहीं थी, तो वो बड़े ही बेसुरे से तरीके से एक प्रेयर को गाया करती थी और गाते हुए उनको नहलाया करती थी और स्कूल जाने के लिए तैयार किया करती थी। शायद वो ऐसा सोचती थी कि मैं अगर रोज़ इन्हें ये प्रेयर गा के सुनाऊंगी तो ये बच्चा इस प्रेयर को लर्न कर लेगा। I listened because I loved her voice but never bothered to learn him. अब मुझे उनकी जो आवाज़ थी वो बहुत ही प्यारी लगती थी, तो मैं उसे सुनता तो ज़रूर था क्योंकि मुझे उसको सुनने में अच्छा लगता था, लेकिन मैंने उसे याद करने के लिए कभी भी परेशानी नहीं उठाई। मतलब कि क्या हुआ कि वो सिर्फ सुनते थे लेकिन उसको याद उन्होंने कभी नहीं किया। उन्होंने ऐसा कभी नहीं सोचा कि उन्हें इस प्रेयर को याद करना चाहिए। Then she would fetch my wooden slate which she had already washed and plastered with yellow chalk. और उसके बाद वो क्या करती थी, फेच का मतलब होता है लेकर आना किसी चीज़ को, तो उसके बाद वो लेकर आती थी उनकी वुडन स्लेट को, और वुडन स्लेट को वो क्या करती थी, ऑलरेडी वॉश्ड किया करती थी एक प्लास्टर से, येलो कलर के चौक से। तो पहले के टाइम में स्टूडेंट्स क्या होता था कि एक लकड़ी की वुडन स्लेट हुआ करती थी जिसको तख्ती कहा करते थे, और उस तख्ती को चाक के साथ, आ, मुल्तानी मिट्टी के साथ क्या किया करते थे कि वॉश किया करते थे, पेंट किया करते थे, फिर धूप में उसको सुखाते थे, फिर इंक पॉट से कलम से उस पर लिखा करते थे। तो वो वही वुडन स्लेट है जिसको वो रोज़ उसके लिए लेकर आती थी और जिसको ऑलरेडी वो वॉश करके रखती थी येलो चौक के प्लास्टर के साथ। A tiny earthen ink pot and a red pen, tie them all in a bundle and hand it to me. और उसके बाद एक छोटा सा क्या था, अर्दन इंक पॉट था, यानी कि मिट्टी का एक इंक पॉट हुआ करता जिसके अंदर इंक होती थी और एक साथ में रेड पेन होता था, उसको भी वो लेकर आती थी और इन सारी चीज़ों को एक बंडल बनाकर वो उसको थमा दिया करती थी।
After a breakfast of a thick stale chapati with a little butter and sugar spread on it. अब ब्रेकफास्ट वो कैसा करते थे कि एक बड़ी ही मोटी मोटी स्टेल चपाती होती थी, थोड़ी सी मोटी होती थी। स्टेल का मतलब होता है कि बासी, जैसे कि जो बिल्कुल फ्रेश नहीं होती, रात को बनी हुई होती हैं या थोड़ा टाइम पहले बनी हुई होती हैं, उनको बोलते हैं स्टेल चपाती। तो वो थोड़ी सी मोटी स्टेल चपाती को थोड़ा सा बटर उसके ऊपर स्प्रेड करती थी और उसके ऊपर शुगर को स्प्रेड कर दिया करते थे। तो ये उनका नाश्ता होता था। तो इस नाश्ते को करने के बाद वी वेंट टू स्कूल, हम स्कूल जाया करते थे। She carried several stale chapatis with her for the village dog. और अब वो अपने साथ बहुत सारी स्टेल चपाती ले लिया करती थी, किसके लिए? गांव के जो विलेज के जो डॉग्स होते थे उनको खिलाने के लिए। My grandmother always went to school with me because the school was attached to the temple. अब मेरी जो grandmother थी वो हमेशा मेरे साथ स्कूल जाया करती थी। क्यों जाती थी? क्योंकि जो स्कूल जो था अटैच था एक मंदिर के साथ। The priest taught us the alphabet and morning prayer. जो पुजारी जी थे वो क्या करते थे, वो उन्हें अल्फ़ाबेट सिखाते थे और उसके साथ साथ उनको मॉर्निंग प्रेयर भी कराया करते थे। While the children sat in rows on either side of the veranda singing the alphabet or the prayer in a chorus. अब जो बच्चे जो थे वो क्या करते थे, बरामदे में either side of the veranda का मतलब है कि दोनों तरफ एक रो बना के पंक्ति बनाकर बैठ जाना। कि जब बच्चे जो थे वो मंदिर में दोनों तरफ एक लाइन में बैठ जाया करते थे और अल्फ़ाबेट और मॉर्निंग प्रेयर कोरस में गाया करते थे, यानी कि बिल्कुल एक साथ ऊंची ऊंची आवाज़ में गाया करते थे। My grandmother sat inside reading the scriptures. और मेरी grandmother एक साइड बैठ जाती थी और वो क्या पढ़ती थी, स्क्रिप्चर्स पढ़ती थी। स्क्रिप्चर्स का मतलब होता है स्टूडेंट्स धार्मिक किताबें। तो वो धार्मिक किताबों को मंदिर में बैठ के पढ़ा करती थी। When we had both finished, और जब दोनों का काम ख़त्म हो जाता था, यानी कि वो भी पढ़ लेते था राइटर जो है और grandmother भी धार्मिक बुक्स को पढ़ लेती थी। We would walk back together. इसके बाद वो दोनों बिल्कुल एक साथ वापस आते थे। This time the village dogs would meet us at the temple door. अब ये वो वक्त होता था जब विलेज के जो डॉग्स हैं वो उन्हें मिलते थे कहाँ पर, टेम्पल डोर पर। They followed us to our home growling and fighting with each other for the chapatis we threw to them. अब वो पीछे पीछे उनके थोड़ा सा ग्राउलिंग करते हुए, यानी कि एक दूसरे पे गुर्राते हुए और थोड़ा सा फाइटिंग करते हुए एक दूसरे से लड़ते लड़ते आते थे उन चपातियों के लिए जिसको कि वो उनको डालते हुए आते थे। When my parents were comfortably settled in the city they sent for us. जब मेरे पेरेंट्स सिटी में कंफर्टेबली सेटल्ड हो गए तो उन्होंने हमें शहर में बुला लिया।
That was a turning point in our friendship. अब ये उनकी फ्रेंडशिप का एक टर्निंग पॉइंट था, यानी कि यहाँ से उनकी फ्रेंडशिप में एक बहुत बड़ा बदलाव आने वाला था। Although we shared the same room, my grandmother no longer came to school with me. जबकि वो बिल्कुल एक सेम रूम को शेयर करते थे, एक ही रूम में दोनों एक साथ रहते थे, लेकिन जो grandmother हैं अब उसको ऑथर को स्कूल छोड़ने के लिए नहीं जाती थी, क्योंकि विलेज में तो वो हमेशा रोज़ उसके साथ स्कूल जाया करती थी, उसको स्कूल से लेकर आती थी, लेकिन अब शहर में ऐसा नहीं होने वाला था। I used to go to an English school in a motor bus. अब वो एक इंग्लिश स्कूल में जाने लगा था एक मोटर बस में। There was no dogs in the streets and she took to feeding sparrows in the courtyard of our city house. अब वहाँ पर कोई स्ट्रीट डॉग्स तो थे नहीं जिनको वो स्टेल चपाती खिलाती, तो अब वो उनके जो सिटी का जो हाउस था उसके कोर्ट यार्ड में, यानी कि उसके आंगन में कबूतर्स को क्या कराने लगी थी, स्पैरोज को फीडिंग कराने लगी थी, उनको दाना डालने वो लगी थी। As the year rolls by we saw less of each other. और जैसे जैसे टाइम पास होता चला गया, एज द ईयर रोल्ड का मतलब होता है टाइम का पास होना, आगे आगे टाइम बढ़ना, तो जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता चला गया हम लोग एक दूसरे को देखना भी कम होते चले गए। For some time the continue to wake up me and get me ready for school. और थोड़े टाइम तक तो वो मुझे लगातार उठाती रही और स्कूल के लिए तैयार करती रही। When I came back she would ask me what the teacher had taught me. और जब मैं स्कूल से वापस घर आता था तो वो हमेशा मुझसे पूछती थी कि आज टीचर ने तुम्हें क्या पढ़ाया। I would tell her English words and little things of Western science and learning, the law of gravity, Archimedes principle, the world being round, etcetera. अब जब मैं वहाँ पर इंग्लिश स्कूल में पढ़ता था तो इंग्लिश वर्ड्स उन्हें सुनाता था और उसके साथ साथ मैं वेस्टर्न साइंस भी पढ़ता था। और मैं वहाँ पर क्या सीखता था कि लॉ ऑफ ग्रेविटी क्या है, आर्किमिडीज़ का सिद्धांत क्या है, और उसके साथ साथ ये जो दुनिया है वो गोल है, इस तरीके की बातें। दिस मेड हर अनहैप्पी. और ये सारी चीज़ें क्या थी, उन्हें नाखुश कर देती थी। She could not help me with my lessons. अब वो मेरे लेसन्स में भी मेरी हेल्प नहीं कर पाती थी क्योंकि वो इंग्लिश नहीं जानती थी। She did not believe in the things they taught at the English school and was distressed that there was no teaching about God and the scriptures. अब वो इन चीज़ों में बिल्कुल बिलीव नहीं करती थी जो इंग्लिश स्कूलों में पढ़ाया जाता था, और ये सब सुनकर वो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेस्ड हो गई, यानी कि बहुत ज़्यादा उदास हो गई।
कि वहाँ पर उन्हें क्या सिखाया जा रहा है, और इसके साथ साथ इंग्लिश स्कूल में गॉड और स्क्रिप्चर्स के बारे में भी कुछ पढ़ाया नहीं जाता था। अब साइंस को वो किस लिए पसंद नहीं करती थी स्टूडेंट्स? क्योंकि साइंस में इस दुनिया की रियलिटी बताई जाती है, यूनिवर्स की रियलिटी समझाई जाती है कि सन क्या है, मून क्या है, स्टार्स क्या है, अर्थ क्या है। लेकिन जो grandmother थी वो बहुत ही ज़्यादा रिलीजियस लेडी थी, जो इन सारी चीज़ों को धार्मिक चीज़ों से जोड़कर देखती थी। One day I announced that we were being given music lesson, और एक दिन मैंने आकर ये अनाउंस कर दिया कि हम लोगों को स्कूल में म्यूज़िक सिखाया जा रहा है, म्यूज़िक लेसन्स दिए जा रहे हैं। अब ये सुनकर तो जैसे सोने पर सुहागे वाली बात हो गई। She was very disturbed, और वो अब ये सब चीज़ें देखकर बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब थी। To her music had lewd association, अब उनकी अकॉर्डिंग जो ल्यूड एसोसिएशंस है, यानी कि जो अभद्र समाज है हमारा, जो जेंटल सभ्य लोग नहीं होते, तो म्यूजिक तो है उनके लिए ही बना है। It was the monopoly of harlots and beggars and not meant for gentle folk. अब उनके अकॉर्डिंग ये जो म्यूजिक है वो मोनोपोली था जो हार्लट्स होती हैं, यानी कि जो प्रोस्टिट्यूट्स होती हैं, जो संगीत गाना बजाना करके अपने पेट को भरती हैं, और उसके साथ साथ जो बैगर्स होते हैं, भिखारी होते हैं, तो ये जो संगीत है उन्हीं की मोनोपोली है। इसका सभ्य लोगों से कोई वास्ता नहीं होना चाहिए, सभ्य लोगों के लिए म्यूजिक नहीं बना है। She said nothing but her silence meant disapproval. अब उन्होंने कुछ कहा तो नहीं, लेकिन जो उनकी साइलेंस थी इसका मतलब क्या था कि उन्होंने इस चीज़ को डिसअप्रूवल कर दिया है, यानी कि ये चीज़ उनको पसंद नहीं आई है। She rarely talk to me after that, और उसके बाद, रेयरली का मतलब होता है बहुत कम, उसके बाद उन्होंने मुझसे बात करना बिल्कुल कम कर दिया। तो ये राइटर हमें बता रहे हैं कि जैसे ही grandmother को पता चलता है कि उनके स्कूल में म्यूज़िक सिखाया जा रहा है उनको और वो म्यूज़िक सीख रहे हैं, तो इस चीज़ से वो इतना ज़्यादा शॉक्ड हो जाती हैं कि वो ऑथर के साथ बात करना बिल्कुल कम कर देती हैं। When I went up to university, और जब मैं यूनिवर्सिटी गया, I was given a room of my own, तब उस वक्त मेरे पास मेरा अपना खुद का एक रूम था। उससे पहले क्या था कि वो अपनी grandmother के साथ अपना रूम को शेयर कर रहे थे। The common link of friendship was snapped, अब उनकी जो फ्रेंडशिप का जो कॉमन लिंक था वो स्नैप्ड हो गया, मतलब कि पूरी तरह से टूट गया। अब ये कॉमन लिंक क्या था? ये कॉमन लिंक स्टूडेंट्स वही रूम था जिसको कि वो दोनों शेयर किया करते थे, यानी कि एक दूसरे के थोड़ा बहुत टच में रहा करते थे।
My grandmother accepted her seclusions with resignations. अब सेक्लूशंस का मतलब होता है कि लोगों से दूर रहना शुरू कर देना, और रेजिग्नेशन मतलब कि एक तरीके से उन्होंने लोगों से मिलना जुलना बिल्कुल ही कम कर दिया। तो जो उनकी जो grandmother थी उन्होंने लोगों से मिलना जुलना बिल्कुल कम करते हुए अपने आप को अपने में ही समेट लिया, यानी कि वो अपने आप में ही बिजी रहने लगी। She rarely left her spinning wheel to talk to everyone. अब वो बहुत ही कम अपने स्पिनिंग व्हील से जुदा होती थी किसी से बात करने के लिए। स्पिनिंग व्हील्स क्या होता है स्टूडेंट्स? वो चरखा जिसको कि महात्मा गांधी भी चलाया करते थे और जिससे कि सूत काता जाता है। अब वो सारा दिन क्या करती थी कि अपने स्पिनिंग व्हील्स को चलाती थी और उसके साथ साथ वो किसी से भी बात अब नहीं करती थी। From sunrise to sunset, she sat by her wheel spinning and reciting prayers. अब सुबह सूरज उगने के साथ साथ और जब तक सूरज ढलता नहीं था वो अपने स्पिनिंग व्हील के सामने ही बैठी रहती थी और उसके साथ साथ वो जैसे जैसे उसको घुमाती थी वैसे वैसे अपनी प्रेयर को रिसाइट करती थी, अपनी प्रेयर को गाती रहती थी। Only in the afternoon she relaxed for a while to feed the sparrows. और सिर्फ दिन के समय वो थोड़ा सा रिलैक्स्ड महसूस करती थी, और वो टाइम कौन सा होता था जब वो स्पैरोज़ को फीड कराती थी, उनको दाना डालती थी। While she sat in the veranda breaking the bread into little bits. अब वो बरामदे में बैठ जाती थी, अपने आंगन में बैठ जाती थी और ब्रेड के छोटे छोटे टुकड़ों को तोड़ना शुरू कर देती थी। Hundreds of little birds collected around her creating a veritable bedlam of chirpings. अब सौ से भी कोई आ, करीब जो पंछी थे उनके चारों तरफ इकट्ठे हो जाते थे। और वेरिटेबल का मतलब होता है कि बड़ा ही कोई इंटरेस्टिंग सा, बड़ा ही अनयूजुअल सा कुछ ऐसा होना। और चिर्पिंग करते थे, चहचहाते थे। बेडलम का मतलब होता है कि कन्फ्यूज़न हो जानी। तो वो जो पंछी थे उनके चारों तरफ इस तरीके से चहचहाते थे, शोर मचाते थे कि बड़ा ही एक इंटरेस्टिंग सा जो सीन है वहाँ पर क्रिएट हो जाता था। Some came and perched on her legs, other on her shoulders. Perched का मतलब होता है स्टूडेंट्स कि बैठ जाना। कुछ आते थे बैठ जाते थे उनके पैरों के ऊपर, और जो कुछ होते थे उनके कंधों पर आकर बैठ जाया करते थे। Some even sat on her head, और कुछ तो उनके सिर पर ही आकर बैठ जाते थे। She smiled but never shooed them away. अब वो मुस्कुराती रहती थी लेकिन कभी भी उनको शूट नहीं करती थी, यानी कि उनको अपने से दूर नहीं भगाते थे, उनको शू करके उड़ाती नहीं थी। It used to be the happiest half hour of the day for her. और ये जो आधा घंटा होता था उनके दिन का, ये उनको सबसे ज़्यादा खुशी दिया करता था। When I decided to go to abroad for further studies, I was sure my grandmother would be upset. और जब मैंने ये डिसीज़न लिया कि मैं अब्रॉड जाऊंगा अपनी आगे की स्टडी करने के लिए, तो मैं पूरी तरह से श्योर था कि मेरी जो grandmother हैं वो थोड़ी सी अपसेट हो जाएंगी, क्योंकि उन्हीं को grandmother ने बचपन से पाला था और उनके साथ वो बहुत ही ज़्यादा अटैच थी। तो राइटर को ऐसा लगा कि जब वो खबर सुनेंगे कि वो अब्रॉड जा रहा है तो grandmother जो है थोड़ी सी उदास हो जाएंगी। I would be away for five years, मैं पाँच सालों के लिए दूर जा रहा था। And at her age one could never tell, और उनकी जो एज थी वो ऐसी थी कि उनको शायद ये ना बताया जाए। But my grandmother could, लेकिन मेरी grandmother ने ये भी संभव कर दिखाया। She was not even sentimental, और वो बिल्कुल भी भावुक नहीं हुई। She came to leave me at the railway station but did not talk or show any emotions. अब वो मुझे रेलवे स्टेशन पर छोड़ने के लिए आई, लेकिन उन्होंने मुझसे कोई बात भी नहीं करी और ना ही उन्होंने अपना कोई इमोशंस कोई शो किया कि वो उदास हैं या वो खुश हैं। वो एकदम नॉर्मल बनी रही। Her lips moved in prayer, उनके जो लिप्स थे अभी भी हिल रहे थे और वो प्रेयर रिसाइट कर रही थी। Her mind was lost in prayer, और उनका जो माइंड था वो भी अपनी प्रेयर में कहीं गुम था। Her fingers were busy telling the beads of her rosary, और जो उनकी उंगलियां हैं वो भी बिजी थी अपनी रोजरी के बीड्स को घुमाने में। Silently she kissed my forehead and when I left I cherished the moist imprint as perhaps the last sign of physical contact between us. उन्होंने चुपचाप मेरे माथे पर किस कर लिया और क्या हुआ कि जो उनके माथे पर जो है बिल्कुल मॉइस्ट का मतलब होता है वेट और चेरिश्ड का मतलब होता है होल्ड समथिंग, मतलब बड़ा ही प्यारा सा, और इम्प्रिंट का मतलब होता है कि एक इम्प्रेशन। तो उन्होंने क्या महसूस किया, उन्होंने महसूस महसूस किया अपने माथे पर उनके किस करने से बिल्कुल गीला गीला सा एक एहसास, और शायद वही लास्ट साइंस था उनके फिजिकल कांटेक्ट का। But that was not so, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो क्या मतलब है स्टूडेंट इसका कि जब grandmother उनके माथे पर किस करती हैं तो वो अपने माथे पर किस करने से बड़ा ही गीला गीला सा एक प्यारा सा एहसास उनको महसूस होता है।
और उन्हें ये लगता है कि शायद ये एक लास्ट फिजिकल कांटेक्ट है उनका और उनकी grandmother का। पाँच साल के बाद जब वो वापस आएंगे तो शायद उनकी grandmother उनको नहीं मिलेंगी। After five years I came back home and was met her at the station. पाँच साल बाद जब मैं वापस आया तो वो मुझे स्टेशन पर मिली। She did not look a day older. और अब वो अभी भी वो क्या है, बहुत ज़्यादा बूढ़ी नहीं लग रही थी, वो उतनी ही बूढ़ी लग रही थी जितनी बूढ़ी वो पाँच साल पहले लग रही थी। She still had no time for words and while she clasped me in her arms I could hear her reciting her prayer. अब उन्होंने मुझसे कोई वर्ड तो नहीं कहा, ही टाइटली मुझे अपनी बाहों में भर लिया और उस वक्त मैंने क्या सुना, मैंने सुना कि वो चुपचाप बिल्कुल ही साइलेंटली प्रेयर को रिसाइट कर रही हैं। Even on the first day of my arrival, her happiest moment were with her sparrows, whom she fed longer and with frivolous rebuke. Frivolous rebuke का मतलब होता है मीठी मीठी सी झिड़कियाँ देना, मीठा मीठा सा डांटना किसी को। तो जब मेरा पहला दिन था, मैं जब मैं आया था तो उनका जो हैप्पीएस्ट मोमेंट था, आधा घंटा जो वो स्पैरोज़ को फीड कराया करती थी, वो कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया था। यानी कि उस दिन उन्होंने स्पैरोज़ को बहुत थोड़े टाइम, ज़्यादा टाइम तक उन्होंने फीड कराया और वो इस बार उन्हें थोड़ी थोड़ी मीठी मीठी सी झिड़कियाँ भी दे रही थी। यानी कि वो अंदर से बहुत ही ज़्यादा खुश थी राइटर के वापस आने पर और अपना जिस चीज़ से उन्हें खुशी मिलती थी उसमें वो अपना ज़्यादा टाइम बिता रही थी। In the evening a change came over her, she did not pray. और शाम के समय उनमें एक चेंज आया और उन्होंने प्रे नहीं करी। अभी तक क्या होता था कि वो अपनी इवनिंग प्रे को कभी भी मिस नहीं करती थी, लेकिन आज उन्होंने अपनी इवनिंग प्रे को मिस कर दिया था। She collected the women of the neighbourhood, got an old drum and started to sing. अब उन्होंने अपने पड़ोस की कुछ लेडीज़ को इकट्ठा किया और उसके बाद उन्होंने एक पुराना ड्रम ले लिया, यानी कि एक पुरानी ढोलक उन्होंने ले ली और गाना गाना शुरू कर दिया। For several hours she thumped the sagging skin of the dilapidated drum and sang of the homecoming of warriors. Sagging skins का मतलब होता है कि जो स्किन होती है, जैसे ढोलक की जो स्किन होती है जहाँ पे वो बजाई जाती है, वो ढीली पड़ चुकी थी। और डिलैपिडेटेड का मतलब है बड़ी ऊबड़ खाबड़ सी। तो काफ़ी घंटे तक वो ढीली ढाली पड़ी हुई जो ढोलक थी, अजीब सी थी, बहुत पुरानी थी, उसको वो बजाती रही। और वो गाना कौन सा गा रही थी, होम कमिंग ऑफ वॉरियर्स, कि जब जो सैनिक अपने घर वापस आते हैं युद्ध को जीत कर, तो उनकी खुशी में जो गाने गाए जाते हैं, तो वो उन्हीं खुशी वाले गानों को उस दिन गा रही थी कि जैसे उनका सैनिक जो है एक बड़ी लड़ाई करके और उसमें जीत हासिल करके उनके घर पर वापस आया है और वो बहुत ज़्यादा इससे खुश है।
We had to persuade her to stop to avoid overstraining. अब हमने उनसे रिक्वेस्ट करी, परसुएड का मतलब होता है रिक्वेस्ट करना। हमने उनसे रिक्वेस्ट करी कि वो ओवर स्ट्रेनिंग ना ले, यानी कि इतना ज़्यादा वो अपने शरीर को कष्ट ना दे कि जैसे वो लगातार कई घंटे से ड्रम्स को बजाए जा रही हैं और उसके साथ साथ गाना गाई जा रही हैं। That was the first time since I had known her that she did not pray. और ये शायद जो है पहला टाइम था मेरी लाइफ में कि जब मैंने ये पाया कि उन्होंने प्रे नहीं करी थी। तो ऑथर ने जब से उन्हें देख रहे थे ऑथर, तो तब से वो हमेशा इवनिंग प्रे किया करती थी, लेकिन उस दिन उन्होंने फर्स्ट टाइम ऐसा था कि इवनिंग प्रे नहीं करी थी। The next morning she was taken ill. और अगली सुबह क्या हुआ कि वो बीमार पड़ गई। It was a mild fever and the doctor told us that it would go. अब ये एक बिल्कुल माइल्ड फीवर था, हल्का फुल्का सा बुखार था और डॉक्टर ने हमें बताया कि ये जल्दी ही चला जाएगा और जो grandmother हैं वो ठीक हो जाएंगी। But my grandmother thought differently. लेकिन जो मेरी दादी माँ थी वो थोड़ा सा अलग तरीके से सोच रही थी। She told us that her end was near. और उन्होंने हमें बताया कि अब उनका जो अंत है वो बिल्कुल पास है। She said that since only a few hours before the close of the last chapter of her life she had omitted to pray. Omitted का मतलब होता है कि लीव आउट, यानी कि उन, उनको छोड़ दिया जाए। तो अब उन्होंने क्या कहा कि अब उनकी लाइफ का बिल्कुल लास्ट चैप्टर है और उसके कुछ घंटे ही शेष बचे हैं, इसलिए उनको प्रे करने के लिए अकेला छोड़ दिया जाए। She was not going to waste any more time talking to us. अब वो हम लोगों से बात कर कर अपने टाइम को बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना चाहती थी। वो क्या चाहती थी कि अब उनकी ज़िंदगी के सिर्फ कुछ ही घंटे शेष हैं और इन घंटों में वो सिर्फ और सिर्फ प्रे करना चाहती थी। We protested, अब हमने विरोध किया, but she ignored our protest. लेकिन उन्होंने हमारे विरोध का कोई ध्यान नहीं दिया, उनको इग्नोर किया। She lay peacefully in bed praying and telling her beads. अब वो बड़े ही शांतिपूर्वक बेड पर लेट गई और प्रेयर करने लगी और उसके साथ साथ बीट्स के साथ कोई मंत्र जाप करने लगी। Even before we could suspect her lips stopped moving and the rosary fell from her lifeless fingers. और थोड़े ही टाइम बाद हमने क्या देखा कि उनके जो लिप्स हैं वो स्टॉप हो गए हैं हिलने, अब वो हिल नहीं रहे हैं और जो रोजरी है वो भी उनकी लाइफलेस फिंगर से नीचे गिर गई। A peaceful pallor spread on her face and we knew that she was dead. अब एक बड़ा ही शांति वाला एक पीलापन सा उनके फेस के ऊपर बिखर गया और हमें ये पता चल गया कि अब वो नहीं है, वो मर चुकी हैं।
We lifted her off the bed and as is customary, हमने उन्हें बेड से नीचे उतार दिया क्योंकि ऐसी प्रथा है कि मरने के बाद बेड के ऊपर नहीं छोड़ते। Laid her on the ground and covered her with a red shroud. Shroud का मतलब होता है वो कपड़ा जो कि डेड बॉडी के ऊपर दिया जाता है। हमने उन्हें बेड से नीचे उतार दिया और ग्राउंड पर लिटा दिया और उनके ऊपर एक रेड कलर का कपड़ा ढक दिया। After a few hours of mourning, mourning का मतलब होता है शोक करना। कुछ घंटे तक का शोक करने के बाद वी लेफ्ट हर अलोन, हमने उन्हें अकेला छोड़ दिया। And make arrangements for her funeral, और उनके अंतिम संस्कार का अरेंजमेंट करना हमने शुरू कर दिया। In the evening we went to her room with the crude stretcher to take her to be cremated. Cremated का मतलब होता है अंतिम संस्कार। क्रूड का मतलब होता है बड़ी ही रफली सी बनी हुई, और स्ट्रेचर का मतलब होता है एक आ, लकड़ी की स्ट्रेचर या आ, एक ऐसी आ, सीढ़ी जिस पे कि डेड बॉडी को लेकर जाया जाता है। तो शाम के समय उनके कमरे में गए, क्रूड स्ट्रेचर के साथ अंतिम संस्कार की प्रथा को निभाने के लिए उनको लेके जाया जाना था। The sun was setting and had lit her room and veranda with a blaze of golden light. Lit का मतलब होता है प्रकाशमय। तो अब जो सन जो था वो धीरे धीरे अस्त होने की तैयारी में था और उसने अपने प्रकाश को जो ब्लेज ऑफ गोल्डन लाइट है, जैसे कि जब सन जो है छिपता है तो उससे पहले की जो बड़ी ही गोल्डन जो लाइट होती है, तो उस गोल्डन लाइट से उनका कमरा और वरांडा जो है पूरी तरह से लिट कर रहा था, जगमगा रहा था। We stopped half way in the courtyard, और लेकिन आंगन में हमें आधे रास्ते में ही रुकना पड़ा। All over the veranda and in her room, right up where she lay dead and stiff wrapped in the red shroud, thousands of sparrows sat scattered on the floor. There was no chirping. Shroud मतलब वही कपड़ा, कफन जिसको बोलते हैं। तो जो वरांडा था वो पूरा का पूरा जो उनका रूम था उसके राइट साइड में जहाँ पर कि उनकी डेड बॉडी को रखा गया था और एक श्राउड के साथ, रेड कलर के श्राउड के साथ उनको लपेटा गया था। तो वहाँ पर उनकी डेड बॉडी के चारों तरफ क्या थे कि हज़ारों के तादाद में, जो हज़ारों के नंबर्स में जो स्पैरोज थे वो वहाँ पर स्कैटर थे, बिखरे हुए थे, फर्श के ऊपर इधर उधर बैठे हुए थे। देयर वॉज नो चिर्पिंग, और वो बिल्कुल भी चिर्पिंग नहीं कर रहे थे, बिल्कुल साइलेंट थे। तो हुआ क्या कि जब वो आधे बरांडे में पहुँचे अपने क्रूड स्ट्रेचर के साथ, तो उन्हें बीच रास्ते में ही रुकना पड़ा क्योंकि जहाँ पर उनकी डेड बॉडी रखी गई थी रेड श्राउड में लपेटकर, उनकी डेड बॉडी के चारों तरफ हज़ारों की संख्या में जो स्पैरोज थे वो बैठे हुए थे फ्लोर पर, और लेकिन वो बिल्कुल चुप थे, बिल्कुल शोर नहीं कर रहे थे। देयर वॉज नो चिर्पिंग, अब वहाँ पे कोई चिर्पिंग नहीं थी। We felt sorry for the birds and my mother fetched some bread for them.
अब हमें उन पक्षियों के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि grandmother उनको खाना खिलाया करती थी। अब वो तो थी नहीं, तो वो उन्होंने यही सोचा कि ये शायद खाना खाने के लिए आए हैं। तो उनकी जो मम्मा थी, जो ऑथर की मदर थी, फेस्ट का मतलब लेकर आई कुछ ब्रेड उन कबूतर्स के लिए। She broke it into little crumbs, उन्होंने इनको छोटे छोटे क्रम्स में तोड़ दिया। The way my grandmother used to and threw it to them, बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से कि मेरी grandmother किया करती थी। और उसके बाद उन्होंने उन स्पैरोज की तरफ ये ब्रेड क्रम्स जो थे वो डाल दिए।
The sparrows took no notice of the bread. अब स्पैरोज ने ब्रेड की तरफ देखा तक नहीं। When we carried my grandmother's corpse off, they flew away quietly. और जब हम अपनी grandmother को ले गए, अपनी उनकी बॉडी को ले गए अंतिम संस्कार करने के लिए, तो वो चुपचाप कहीं दूर उड़ गए। Next morning the sweeper swept the bread crumbs into the dustbin. और अगली सुबह जो स्वीपर था उसने सारे ब्रेड क्रम्ब को इकट्ठा किया और ब्रेड क्रम्स को इकट्ठा करके उसने उन्हें डस्टबिन में डाल दिया। तो स्टूडेंट हम कह सकते हैं कि जो स्पैरोज थे उन्होंने grandmother को एक सच्ची श्रद्धांजलि दी थी। वो इतनी केयरिंग नेचर की लेडी थी कि इंसान तो क्या पशु पक्षी भी उनसे बहुत प्यार करते थे। और स्पैरोज को पता लग गया था कि अब वो उन्हें छोड़ के हमेशा के लिए जा चुकी हैं और इसी वजह से उन्होंने उनको एक ट्रिब्यूट दिया। जिस तरीके से लोग शोक सभा में आकर बैठते हैं उसी तरीके से वो भी आए, चुपचाप बिल्कुल एक सभा में वो बैठे और उनकी आत्मा की शांति के लिए शायद उन्होंने प्रेयर किया और उसके बाद वो कहीं दूर उड़ गए। तो स्टूडेंट ये थी explanation a portrait of a lady की। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, साथ ही चैनल को subscribe कीजिए, notification bell को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.